अभी फ्लिपकार्ट के ऊपर चल रहा है बिग बिलियन डे सेल और इस बिग बिलियन डे सेल में आप परचेस कर सकते हो आपका फेवरेट स्मार्टफोन बहुत ही सस्ते में। जैसे दोस्तों मेरे हाथ में है Realme GT Master Edition smartphone का जो six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट को आप बहुत ही आसानी से कार्ड वगैरह ऑफर या बैंक ऑफर में आप परचेस कर सकते हो स्मार्टफोन को eighteen thousand four hundred ninety nine rupees में। क्योंकि गैस बहुत ही अच्छा खासा डिस्काउंट मिल रहा है Realme GT Master Edition smartphone की बेस्ट वेरिएंट में। ये जो स्मार्टफोन इतना सस्ते में मिल रहा है, क्या स्मार्टफोन बेकार होने वाला है? स्मार्टफोन का कैमरा अच्छा नहीं है, डिस्प्ले अच्छा नहीं है, क्या स्मार्टफोन हैंग करता है, लैग होता है, क्या स्मार्टफोन हीट होता है, ये सब कुछ दोस्तों आज इस वीडियो में आपके साथ Share करने वाला हूँ। क्योंकि गैस स्मार्टफोन को मैं काफ़ी दिन से यूज़ कर रहा हूँ, लगभग 40 डेज से ज़्यादा भी हो चुका है स्मार्टफोन को मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो आज इस वीडियो में इसका क्लियर रिव्यू देने वाला हूँ। ये जो स्मार्टफोन है इतना सस्ते में मिल रहा है, क्या स्मार्टफोन अच्छा होने वाला है, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजय, आप देख रहे हैं Mr. Sanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। पहला बात किया जाए स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन के बारे में। एक स्मार्टफोन का डिज़ाइन अच्छा होना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि गैस जो दिखता है वही तो बिकता है। ये जो स्मार्टफोन आता है काफ़ी अच्छा खासा डिज़ाइन के साथ, पीछे की तरफ एक नया डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा, जैसे ऊपर की तरफ है सूटकेस का डिज़ाइन, ऐसे दोस्तों देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पर पीछे की तरफ लेदर फिनिशिंग रहने वाला है, जहाँ पर उंगली का निशान वगैरह नहीं आता है। अगर आप स्मार्टफोन को विदाउट बैक केस में यूज करना चाहते हो तो आप बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हो, कुछ भी क्रैशेस वगैरह नहीं आने वाला है। मैं इतने दिन से यूज कर रहा हूँ, अभी तक तो मुझे एक भी क्रैशेस वगैरह नहीं मिला है। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ जो कैमरा पैनल रखा है वो काफ़ी अच्छा खासा और प्रीमियम लुक दिखाई दे रहा है, और पीछे की तरफ है एलईडी फ्लैश। स्मार्टफोन जो आता है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर बहुत ही फास्ट काम करता है, कुछ भी दिक्कत वगैरह या एक्सीडेंट वगैरह नहीं होता है। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए तो स्मार्टफोन आता है लेफ्ट साइड कॉर्नर पर पंच होल डिस्प्ले के साथ। डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन रखा है बहुत ही छोटा है, क्योंकि गैस स्मार्टफोन में आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो, कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं आने वाला है। कुल मिलाकर देखा जाए तो स्मार्टफोन का जो डिज़ाइन है प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया रहने वाला है और काफ़ी अच्छा खासा स्मार्टफोन होने वाला है डिज़ाइन के मामले में। इसके बाद जान लेते हैं स्मार्टफोन का डिस्प्ले कैसा है, जब आप आउटडोर में यूज़ करोगे कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह होने वाला है कि नहीं। ये जो स्मार्टफोन आता है 6.43 inch full H D plus super AMOLED display के साथ। अगर बात किया जाए सुपर एमोलेड डिस्प्ले का क्वालिटी के बारे में, आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर मैं वीडियो प्ले कर रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो जो कलर वगैरह दिखाई दे रहा है कितना एक्यूरेट है। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर जो डिटेलिंग है वो बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाई दे रहा है। यहाँ पर वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट है, क्योंकि गैस अगर आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर अगर वीडियो वगैरह देखते हो, क्योंकि गैस नेटफ्लिक्स अमेजन प्राइम अगर आप देखते हो तो फुल एच डी में दोस्तों कंटेंट वगैरह देख पाओगे, कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं आने वाला है। और सबसे बड़ी बात है ये जो स्मार्टफोन आता है one twenty hertz refresh rate के साथ, क्योंकि गैस ये जो स्मार्टफोन है गेमर के लिए भी काफ़ी अच्छा होने वाला है।
सबसे अच्छी बात है इस 120 हर्ट्ज को आप ऑटो करके भी यूज कर सकते हो। अगर बात किया जाए स्मार्टफोन की आउटडोर ब्राइटनेस के बारे में, इसका जो आउटडोर ब्राइटनेस मिलता है वो काफ़ी अच्छा खासा है। यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है, कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं आने वाला है। क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर जो डिस्प्ले मिलने वाला है वो प्राइस के हिसाब से मैं कहने वाला हूँ बेस्ट डिस्प्ले यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है। बात किया जाए स्मार्टफोन की चिपसेट के बारे में, ये जो स्मार्टफोन आता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से seven seventy eight G chipset के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में और ये जो चिपसेट बना हुआ है 6 नैनोमीटर पर। बस यहाँ पर जो गेमिंग परफॉर्मेंस मिलता है काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं आने वाला है। बहुत ही आसानी से आप B G M I, Call of Duty, Free Fire को हाई सेटिंग में खेल पाओगे। लैग, हैंग और ओवर हीटिंग का तो नाम और निशान भी नहीं है, क्योंकि गैस क्वालकॉम का चिपसेट है, हीट नहीं होता है और बैटरी बहुत ही कम लेता है, क्योंकि गैस जो चिपसेट बना हुआ है 6 नैनोमीटर पर। यहाँ पर जो परफॉर्मेंस मिलने वाला है वो टॉप लेवल का 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो आपका जो गेमिंग का परफॉर्मेंस इधर से उधर होने वाला है। क्योंकि गैस बहुत ही अच्छा खासा स्मार्टफोन के अंदर गेम चलता है, कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं आता है। बहुत ही अच्छा खासा स्मार्टफोन है गैस चिपसेट के मामले में। और ये जो चिपसेट है फ्यूचर प्रूफ होने वाला है, क्योंकि गैस ये जो चिपसेट है 5G को सपोर्ट करता है। ये जो स्मार्टफोन होने वाला है एक 5G smartphone. Smartphone का डिजाइन तो अच्छा है, प्रोसेसर भी अच्छा है, डिस्प्ले भी अच्छा है। क्या स्मार्टफोन में जो कैमरा मिलता है वो अच्छा खासा होने वाला है। ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 64 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड के लिए और 2 मेगापिक्सल देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ 64 मेगापिक्सल के बारे में, यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ पिक्चर सैंपल। पहला आप कुछ पिक्चर सैंपल देख लीजिए, इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कैसा रहने वाला है स्मार्टफोन का कैमरा। यहाँ पर आप देख सकते हो जो कलर वगैरह दिखाई दे रहा है वो काफ़ी अच्छा खासा है। स्मार्टफोन की ऑटो फोकस में कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं आता है, ऑटो फोकस बहुत ही बढ़िया है और यहाँ पर जो स्टेबिलाईजेशन मिलता है वो भी काफ़ी अच्छा खासा है। यहाँ पर जो कलर दिखाई दे रहा है काफ़ी अच्छा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। Realme GT Master Edition के अंदर जो कैमरा मिलता है मैं कहने वाला हूँ प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छा खासा क्वालिटी निकल कर बाहर आता है। लेकिन गैस इसका जो सेल्फी कैमरा है वो बेकार होने वाला है, क्योंकि गैस 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा के साथ Realme GT Master Edition आता है, लेकिन इसका सेल्फी कैमरा का जो क्वालिटी है आप यहाँ पर देख सकते हो, मुझे इतना अच्छा खासा नहीं लग रहा है। मैंने जब फोटो खींचा मुझे लगता है मैं 13 मेगापिक्सल से फोटो खींचा हूँ, क्योंकि गैस 32 मेगापिक्सल कहाँ है और 13 मेगापिक्सल कहाँ है, तो यहाँ पर क्वालिटी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस भी देखने को मिल जाएगा। कलर जो है दोस्तों यहाँ पर एक्यूरेट आता है और यहाँ पर ब्यूटी मोड और कलर बूस्ट भी देखने को मिल जाएगा, कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं आने वाला है। लेकिन गैस क्लियरिटी में बहुत ही दिक्कत आने वाला है। मुझे लगता है दोस्तों यहाँ पर जो क्लियरिटी है वो इतना अच्छा खासा नहीं आता है। अपडेट वगैरह बहुत आया है, लेकिन कैसे जो सेल्फी कैमरा है वो अभी तक ठीक नहीं हुआ है। मुझे लगता है इसका मेगापिक्सल में गड़बड़ी देखने को मिलेगा, सॉफ्टवेयर में नहीं है। स्मार्टफोन में एक छोटा सा प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा जो रहने वाला है स्मार्टफोन की बैटरी में। ये जो स्मार्टफोन आता है 4300 एम एच बैटरी के साथ और इनबॉक्स आता है 65 वाट का फास्ट चार्जर के साथ। अगर बात किया जाए बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में, स्मार्टफोन के अंदर बैटरी परफॉर्मेंस इतना अच्छा खासा नहीं मिलता है।
अगर आप 120 हर्ट्ज या ऑटो करके यूज करोगे तो, तो आपको दिन में दो बार चार्ज में लगाना होगा, क्योंकि जैसे यहाँ पर बैटरी एम्पियर जो मिलता है वो बहुत ही कम है और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होने की वजह से यहाँ पर दोस्तों जो बैटरी है वो थोड़ा सा ज़्यादा निकलता है। अगर आप 60 हर्ट्ज करके यूज करोगे तो एक दिन तक तो ठीक ठाक निकल जाता है, वो डिपेंड करता है आपका यूजेस क्या है। अगर आप ज़्यादा यूज करोगे तो दिन में दो बार आपको चार्ज में लगाना होगा। 65 वाट का चार्जर है, बहुत ही जल्द चार्ज हो जाता है, 40 मिनट के आसपास लगता है फुल चार्ज होने के लिए, बहुत ही फास्ट चार्ज होता है, तो चार्जर में कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं है। क्या स्मार्टफोन चार्जिंग के टाइम में हीट होता है? बस ये जो स्मार्टफोन है चार्जिंग के टाइम में थोड़ा बहुत हीट होता है, क्योंकि ऐसा मान के चल सकते हो थर्टी डिग्री के आसपास इतना हीट होता है, इतना ज़्यादा ओवर हीटिंग नहीं होता है। स्मार्टफोन के ऊपर मैंने वाटर टेस्ट करे थे, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक डाल दूंगा, वहाँ पर जाकर आप जरूर चेकआउट कर सकते हो। क्या स्मार्टफोन में वाटर टेस्ट करने के बाद कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह दिखाई दिया है? नहीं गैस, कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं है, बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है, कुछ भी दिक्कत वगैरह तो अभी तक मुझे नहीं मिला है। सिंगल स्पीकर के साथ आता है, उसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा खासा है। और दोस्तों यहाँ पर टच या हीटिंग वगैरह कुछ भी इशू वगैरह नहीं आता है और यहाँ पर कैमरा में कुछ भी इशू वगैरह नहीं आया है। अगर आता है तो मैं जरूर आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। इसके लिए अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ। ये जो स्मार्टफोन है eighteen thousand four hundred ninety nine rupees में मिल रहा है, क्या स्मार्टफोन अच्छा खासा होने वाला है कि नहीं? बस आपने तो देखा स्मार्टफोन में जो स्पेसिफिकेशन मिल रहा है वो काफ़ी बढ़िया है, प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा खासा मिल रहा है, काफ़ी अच्छा खासा डिस्काउंट में मिल रहा है। अगर आपका बजट रहता है, अगर आपके पास बैंक का कार्ड रहता है तो आप जरूर परचेस करो। ये जो स्मार्टफोन है प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा खासा रहने वाला है। फोन का जो परफॉर्मेंस वो भी बहुत ही अच्छा खासा है, डिजाइन जो है वो गुड लुक है, उसी के साथ स्मार्टफोन में जो डिस्प्ले मिलता है वो भी काफ़ी अच्छा खासा रहने वाला है। बस ये था कुछ information Realme GT Master Edition के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.